सीपीओ का पेपर है नौ ग्यारह का, शिफ्ट थर्ड का पेपर है वाला। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं पचास क्वेश्चन, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला ही क्वेश्चन आ गया, वही क्वेश्चन है, वही पैटर्न है, बस इसमें एक दो क्वेश्चन बहुत अच्छे आए हैं। अच्छा, तो जो कल ब्लड रिलेशन वाला सवाल हमने छोड़ दिया था ना, वो सवाल ठीक था, और जो एक किया था ना उसका आंसर हमने गलत कर दिया था, हमने उल्टा बोल दिया। हमें ये बताना था कि वो उसका क्या लगता था, तो वो उसका फादर लगता था, हमने उसका आंसर बेटा दे दिया था उल्टा करके। उसको देख लेना एक बारी। चलो आओ टेन। अच्छा बी के लिए क्या रखना है मुझे, प्लस, अच्छा मल्टीप्लाई है, चलिए अच्छा टेन बी के लिए क्या है, मल्टीप्लाई, ए के लिए एडिशन, टेन डी के लिए डिवाइड बाय सी, ठीक है जी, और डिवाइड बाय टेन
Divide by ten. Minus seven.
Minus के अंदर सेवन। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डिवाइड करेंगे, वन आ गया तो इसको मल्टीप्लाई करा, एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे प्लस वन और माइनस का सात, तो आंसर क्या आ गया वन एटी फोर। आसान सवाल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैंतीस इक्यावन छिहत्तर एक सौ बारह, गैप चेक करते हैं। सबसे पहले गैप आया सोलह का, फिर गैप कितने का आया पच्चीस का, फिर गैप कितने का आया बारह में से गए छत्तीस का, और अब कितने का आएगा फोर्टी नाइन का। गैप कैसे चल रहा है, सोलह पच्चीस छत्तीस उनचास, तो अगला कितना आएगा चौंसठ, तो बारह में चार जोड़ोगे तो आखिरी में छः आना चाहिए।
नहीं सर, टेन तो ऐड करेंगे।
अच्छा फोर्टी नाइन करना है, मेरे को लगा वो आगे वाला करना है, तो फोर्टी नाइन में ऐड करेंगे तो नौ में आप दो जोड़ोगे तो आखिरी में एक आएगा, आंसर क्या आ गया one hundred and sixty one. I hope समझ में आ गया होगा। दोनों सवाल बहुत ईजी हैं, आदित्य देख रहे हैं सवाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या क्वेश्चन है हमारे पास, Z W V Y W X. अच्छा अगर मैं आपको कहूँ कि डब्ल्यू के बाद तो एक्स आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है। डब्ल्यू के बाद तो एक्स आ रहा है, डब्ल्यू के बाद क्या आ रहा है एक्स आ रहा है, डब्ल्यू के बाद क्या आ रहा है एक्स आ रहा है, ठीक है, डब्ल्यू के बाद एक्स आ रहा है। अब ये लेट आते हैं ना, इनके कारण बड़ी दिक्कत हो जाती है यार, बहुत दिक्कत होती है,
बी के बाद यू आ
बहुत दिक्कत। गुड इवनिंग अरविंद जी,
सर, बी के बाद यू। आपका वो साढ़े पाँच का टाइमिंग है,
इसके जॉब ख़त्म नहीं होती है ना,
वो साढ़े पाँच का टाइमिंग है।
जल्दी आ जा राखी यार, जल्दी आओ उज्जवल प्लीज़ भाई, प्लीज़ जल्दी आओ, वीडियो रुकी हुई है यार पूरी की पूरी। चलो डब्लू के बाद एक्स आ रहा है, डब्लू के बाद एक्स आ रहा है, डब्लू के बाद एक्स आ रहा है, फिर वी के बाद हमारे पास क्या आ रहा है यू आ रहा है, वी के बाद क्या आ रहा है यू, वी के बाद क्या आ रहा है यू आ रहा है। अच्छा वी के बाद क्या आ रहा है you, good evening, we के बाद क्या आ रहा है यू, वी के बाद यू। अब वी, अच्छा अब आगे देखते हैं, अगर हम बढ़ेंगे वाई के बाद क्या आ रहा है जेड आ रहा है।
वाई के बाद जेड।
अच्छा वाई के बाद क्या आ रहा है जेड आ रहा है, वाई के बाद क्या आ रहा है जेड आ रहा है। अच्छा डब्ल्यू से पहले क्या आ रहा है हमारे पास जेड आ रहा है, तो इसका आंसर बेसिकली ये बन रहा है Y Z W X V U, ठीक है जी। तो हमारा इसमें से आंसर कौन सा बनता है फिर, वाई एक्स पहले वाला बन रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन आसान था, मुश्किल नहीं था बिल्कुल भी। ये क्वेश्चन आसान आ रहे हैं इस पेपर के अंदर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नौ पचपन और हमारे पास है चौंसठ। अब ये सात है, सात को पाँच से मल्टीप्लाई करा पैंतीस आया, और पैंतीस के अंदर अगला नंबर आठ जोड़ा तो तरतालीस आया, और ये नंबर लाने के लिए इन दोनों को प्लस कर दिया। उसी तरीके से ये वाला नंबर करा, पाँच को मल्टीप्लाई करा हमने किसके साथ, पाँच के साथ, तो ये पच्चीस आया, पच्चीस में छः जोड़ दिए तो इकतीस हो गए, और इकतीस के अंदर पाँच जोड़ेंगे तो ये छत्तीस हो गया, ठीक है। ठीक था लॉजिक, काम कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा सबसे पहले सम हाउसेस आर विंडो, कहीं ऑप्शन है? नहीं है। सम रूफ्स आर विंडोज, कहीं पे ऑप्शन है? ओनली सेकंड फॉलोज। जब भी यहाँ पर सम लिखा होता है ना, तो यहाँ भी क्या लिखा होता है, सम। यहाँ सम लिखा है तो यहाँ भी क्या लिखा होगा, सम। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिरर इमेज बतानी है तो हम इसको काटना स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले तो एम बन रहा है, इसको काटिए, ये भी एम बन रहा है, इसको भी काटिए, ये भी एम बन रहा है, इसको भी काटिए। आंसर क्या हो गया, खत्म क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन, ठीक है अरविंद जी, समझ में आ गया होगा। आगे समझ में आ गया बहन? आ, ये हमारे पास क्वेश्चन कौन सा है, कटिंग वाला क्वेश्चन है। अच्छा सबसे पहले तो ये इसकी वाटर इमेज बनाएगा, बनाएगा वाटर इमेज इसकी, ठीक है। अच्छा जब इसकी वाटर इमेज बनाएगा ना तो ये नहीं बन पाएगा आंसर में, कट गया ऑप्शन, ये तो कट गया ना ऑप्शन, और ये भी ऑप्शन कट गया।
नहीं बन पाएगा।
भाई ये नीचे आएगा ना, ये ऊपर थोड़ा जाएगा, ठीक है, समझ गए ना क्या कह रहा हूं मैं। हम्म, सेकंड वाला आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेन क्वेश्चन आ गया वही वाला, 94, आर के लिए क्या आ रहा है, क्यू के लिए, पी के लिए, एस के लिए, आर के लिए तेरह, और पी के लिए इंटू टू। तो बोर्ड मास का नियम क्या कहता है, बोर्ड मास के नियम के अकॉर्डिंग अपने को पहले क्या लगाना है, डिवाइड वाला लगाना है। तो 16 को 2 से भाग करा 8, 8 को 7 से मल्टीप्लाई करा, ठीक है, छप्पन, छप्पन में माइनस चौंसठ और प्लस का कितना कर दिया 26, ये कितना हो गया माइनस का 10, ठीक है जी, ये माइनस का 8 और ये प्लस का 26, तो कितना हो गया प्लस का 18 हो गया, और ये 94 हो गया, तो 94 में 18 कर दिया 112।
माइनस आठ। माइनस आठ प्लस अठारह।
आई होप कुणाल समझ में आ गया होगा, आसान सी चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैग, लेदर और क्लोथ, बिल्कुल ठीक बात है। देखिए जो बैग होते हैं वो कुछ लेदर के भी होते हैं और कुछ वो क्लोथ के भी बने होते हैं, तो इसमें कौन सा ऑप्शन बनेगा, सेकंड वाला, ठीक है, कपड़े के भी तो बैग होते हैं ना, ठीक है। Good evening Mamta. Next question देखिए भैया, बढ़ना इसका उल्टा कर दिया घटना। मैं तुम्हें इतनी इंग्लिश तो आनी चाहिए कि इंक्रीज का उल्टा अगर डिमिनिश होता है तो स्माइल का उल्टा क्या हो जाएगा, तो पलक झपकाना, हंसना, चिल्लाना या मायूस होना, तो सिंपल सी बात है मायूस होना, ठीक है। पलक झपकाने को बोलते हैं विंक। अच्छा ये एक, एक ना इसके ऊपर अभी स्टेनो के पेपर में भी एक एरर आया था विंक के ऊपर, ठीक है, gk के अंदर आया था कि इनमें से कौन सा एक वो है, जैसे हमारे रेस्पिरेटरी, हम सांस खुद से लेते हैं, बोल रहा हूँ सांस ले रहा हूँ, अपने आप सांस ले रहा हूँ, तो वैसे पलकें भी अपने आप ही काम करती हैं। तो उसके लिए मुझे फिल इन द ब्लैंक्स भरना था, तो उसमें था ऑटोमेटिक, है ना, है ना, ऑटोमेटिक था एक का ऑप्शन, एक का ऑप्शन था मैकेनिकली, एक का ऑप्शन था मैकेनिकली, एक था ऑटोमेटिकली, दो और ऑप्शन थे। तो ऑटोमेटिकली और मैकेनिकल तो होगा नहीं, ठीक है ना। बायोलॉजी में कोई चीज़ ऑटोमेटिकली थोड़ा ना होगी, उसके लिए कुछ और वर्ड आना था, भूल गया वर्ड, लेकिन क्वेश्चन मेरे दिमाग में आके बैठ गया। आ जाओ भाई, चलिए 130। अब देखिए यहाँ पर मुझे क्या करना है, अब प्लस करूँ, डिवाइड करूँ, इंटू करूँ कि क्या करूँ। अगर मैं थोड़ा ध्यान से देखता हूँ, अगर यहाँ कोई नंबर एक बड़ा हो जाए तो ये डिवाइड आ सकता है यहाँ पे ना, क्योंकि डिवाइड कर देगा चार को, कि नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, तो ये ऑप्शन तो काट दो। तो मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं फिर, ये वाला ऑप्शन ले रहा हूँ पहले मैं, 130 को मैंने 4 से मल्टीप्लाई कर दिया, माइनस कर दिया 21, कितना कर दिया माइनस 21, बराबर में कर दिया 485, प्लस में कर दिया 28 और डिवाइड में कितना कर दिया 2। मैंने कौन सा ऑप्शन लगाया, फोर्थ वाला। कौन सा लगाया, फोर्थ वाला। आदित्य तेरे को पता चला मैंने दूसरा क्यों नहीं लिया, क्यों नहीं लिया? मैंने किससे पूछा था, उससे पूछा था, वो बता रहा है आराम से देख के, पूरा टाइम फोन चलाता है तब भी वो पढ़ लेता है, नालायक। देखो 130 को 4 से मल्टीप्लाई करो, 520, और माइनस कर दिया 21, तो मेरे ख्याल से 499 आ जाएगा। अब ये 485 और 485 में मुझे कितने जोड़ने हैं, 14, तो मेरे ख्याल से 400। आपको ये थोड़ा सा इसके अंदर ना चीज़ समझनी होगी कि ये सारी जो गेमें होती है ना प्रैक्टिस की होती हैं, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे नए नए सवालों की, जितना तेज दिमाग चलाओगे सीधा आंसर मिलेगा। समझ गए बात का मतलब। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये वाला देखो, इन क्वेश्चंस को जल्दी नहीं करना है, टाइम लगाना है, क्योंकि पेपर में चारों ऐसे नहीं होते हैं, हमें उसको स्क्रॉल करना होता है, ठीक है, कभी कभार दो हो जाते हैं, है ना, तो स्क्रॉल करने में तो इस क्वेश्चन को हमेशा ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत गलत होता है। अच्छा, अब बड़े ध्यान से देखो, पहले यहाँ पर था, फिर ये इधर गया, फिर ये इस तरफ आया, तो अब तो इसने इस तरफ ही आना है ना, अब ये कहाँ इस तरफ नहीं आ रहा, देखो यहाँ नहीं आ रहा और एक यहाँ नहीं आ रहा, ये दो तो हटा दो पहले। इतनी चीज़ करा करो कि ये पहले से सर दो ऑप्शन तो नहीं होंगे। अच्छा, उसके बाद आप डॉट को देखो, डॉट पहले इधर था, फिर ये इधर था, फिर ये इधर था, तो अब डॉट को कहाँ आना चाहिए था, डॉट को नीचे की तरफ आना चाहिए था, ना कि ऊपर की तरफ, तो ये भी गलत हो गया। जब तीन गलत है तो आंसर क्या हो गया, द थर्ड वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं सिंपली ए बी सी डी लिखूंगा, 5 8 10 और 13, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि यहाँ पे 3 बढ़े और यहाँ पे 3 बढ़े और बीच वाले के लिए दो दो बढ़ रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब मैंने ये वाला ले लिया, ये 19, ये 22, ये 24 और ये कितना हो गया, 1 हो गया। तो ये कितना बढ़ा यहाँ से, 3 बढ़ा, ये यहाँ से कितना बढ़ा, 2 बढ़ा, और ये यहाँ से कितना बढ़ा, 3 बढ़ा। अब इसको देखो, 16 से 19 3 बढ़ रहे हैं, 21 से 24 3 बढ़ रहे हैं और 19 से 21 भी 3 बढ़ रहे हैं, तो ये तीनों में तो सेम हो रहा है, तो आंसर क्या लग गया, चौथे वाला, ठीक है।
चलो अब ये वाला सवाल बड़े आराम से करेंगे, बहुत तसल्ली से करेंगे, ठीक है। चलो सबसे पहले ये डायरेक्शन देखिए क्या होती है, नॉर्थ, ये मेरे पास ईस्ट, ये मेरे पास वेस्ट और ये मेरे पास साउथ। कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को भी? कहते हैं Pratima departs from her house and walk, मैंने इसको घर को इधर ही ले लिया ये वाले पॉइंट पे, and walks 29 kilometre towards the north. तो वो नॉर्थ की तरफ गई है, कितना गई होगी 29, यहाँ तक किसी को दिक्कत? एंड she turns right, वो अपने सीधे हाथ की तरफ मुड़ गई। जब तुम नॉर्थ जा रहे हो ना तो तुम्हारा सीधा सीधा ही सही रहेगा। तो सीधे हाथ की तरफ गई और उसने कितना चल गया यहाँ से 16 चल गई, कोई समस्या नहीं। Now she turn right again, अब नीचे की तरफ आएगी एंड वॉक 17 मीटर। अब ये यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी, ये पॉइंट ए से लेके पॉइंट बी तक की दूरी 29 थी। जब वो अब यहाँ देख रही है तो उसके सीधे हाथ यहाँ पे पड़ेगा। अब वो यहाँ पहुँची और उसने 17 चल लिया। तो एक चीज अपने दिमाग में बैठा लेना कि जो ये वाला डिस्टेंस रह जाएगा ना वो कितना रह जाएगा अब 12। मैं येलो कलर करके दिखा दिया क्योंकि किसी को नहीं भी समझ आ रहा होगा ना अभी यहाँ से। चलो she again takes right turn, अब अपना वो राइट टर्न लेगी, यानी यहाँ से अब क्या लेगी तुम्हारा लेफ्ट टर्न, क्योंकि जब कोई इंसान साउथ में देखेगा ना तो जो तुम्हारा राइट है उसका क्या होता है लेफ्ट होता है। और वो कहाँ चलेगी 21, बिल्कुल ये वेस्ट की तरफ जाएगी 21, तो 16 तक तो यहाँ चलेगी थी, है ना मनीत, और ये 5 एक्स्ट्रा चलेगी यहाँ पर क्योंकि 16 और ये 5 कितने हो गए 21 हो गए। कहते हैं what is the shortest distance between Pratima and her house. Shortest distance बताना है उसके घर के बीच में और उसके स्कूल के बीच में। अब बड़े ध्यान से देखिएगा। अच्छा ये वाला डिस्टेंस और ये वाला डिस्टेंस तो सेम होगा, ये 12 हो गया। मैंने यहाँ पर इस तरीके से एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दिया, ये घर की दूरी होगी। अगर ये 5 है 12 है तो ये क्या हो गया, तो सबसे छोटा डिस्टेंस जो होगा वो क्या होगा 13 होगा। कोई दिक्कत? मैं तुम्हें एक सवाल पूछता हूँ, मुझे एक पार्क को पार करना है, मतलब ये एक पार्क है, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तुम यहाँ पे खड़े हो ए के ऊपर और तुम्हें सी तक पहुंचना है, तो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा उसका डायगोनल। इस तरीके से जब वो बंदा जाएगा तो वो बहुत जल्दी पहुंच जाएगा। बस इस केस में भी यही हो रहा है, द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमेशा जब भी बनेगा वो एक राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा। हमेशा अपने बात को पकड़ लेना कि जब भी वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाला सवाल पूछेगा वहाँ राइट एंगल ट्रायंगल बनता ही बनता है। हाँ, इससे पहले वाले जो सीपीओ के पेपर हुए थे ना वहाँ नहीं बनते थे, और वहाँ पे क्वेश्चन ये वाला ना पाँच पाँच मिनट लग रहे थे तो आंसर नहीं आता था। और आज देखो क्या पेपर बना रहा है, इतना ईजी। चलो ध्यान से देखेंगे। अच्छा आप मुझे बताओ एस कितने बार आता है? 19 बार आता है, तो ये कितना हो गया 16। तो मैं कह सकता हूँ कि मैंने 3 कम कर दिए, मान के चल रहा हूँ अभी मैं। अच्छा ये कितने होते हैं 15, और ये 4 नहीं बनेगी, ये एम, ये 5, ये नहीं, ये भी नहीं बन रहा, ये भी नहीं बन रहा, कोई भी नहीं बन रहा।
अच्छा एक और भी जो चीज़ मैं देख सकता हूँ यहाँ से क्या कि मुझसे पूछा क्या है, नवंबर, नवंबर पूछा हुआ है, तो अगर मैं ध्यान से देखूं इस बी के लिए क्या लिखा हुआ है, आपको कि भैया दो कह सकता हूँ ना मैं, और यहां पर बी के लिए क्या दे रखा है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्या दे रखा है, तो हिंट को पकड़ो कि पेपर में कैसे सवाल करने हैं। किसी को दिक्कत यहाँ तक? मैं ले के चलता हूँ, नहीं आया तो छोड़ दूंगा यार। अच्छा आप मुझे बताओ आर के लिए कोड क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ये लिखा आर, आर के लिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर इन्होंने, आर के लिए, आर के लिए नाइन है, तो क्या नाइन आ रहा है कहीं पे नवंबर में? देखो ये वाला ऑप्शन भी कट गया, एक तो ये वाला आ रहा है नौ आ रहा है और एक ये वाला नौ आ रहा है, भाई ये भी पाँच आ रहा है। अच्छा ये पाँच है, ये छः है, ये चार है, ये पाँच है। बेसिकली दिक्कत किसकी है, इस वाले की, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब मुझे बताओ एम के लिए क्या आ रहा था, चार, आंसर क्या हो गया फर्स्ट वाला। I hope आपको समझ में आ गया होगा। बस आपको ये पता होना चाहिए कि अगर सर पहले उन्नीस में से तीन माइनस कर रहे थे, कैसे मैंने गेम पलट दी और वहां आ गया। अपने दिमाग को फटाफट बता देगा कि ये आंसर नहीं हो सकता था, क्योंकि जो समवन है वो बहुत बड़ा लिखा हुआ है और जो नंबर लिखे हुए हैं बहुत छोटे लिखे हुए हैं।
ये मेरे पैरों दर्द है।
हाँ राखी प्लीज कम, मैं बोल सकता था बट मैं एडिटिंग करने में दिक्कत होती है, आ जाओ, इसलिए मैं अब शांत हो जाता हूँ। आ जाओ भाई। अब देखो भाई ध्यान से, T R Q T QWERTY QWERTY तो नहीं बनेगा ये वाला कोट, नहीं बनेगा ना, टी आ गया बीच में, ठीक है। अच्छा एक चीज़ ध्यान से देखेंगे, सारे वर्ड सेम सेम ही आ रहे हैं, क्या ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं है। अच्छा वो कह रहा है कि, अ, आर के बाद ना जी आ रहा है, चलो मैं लेके चलता हूँ आर के बाद जी, तो बनेगा ही नहीं, लेकिन हिंट दे गया, एक मिनट, हिंट दे गया ई एफ जी एच, ये तो बन सकता है ना, ये तो बन सकता है। अगर मैं यहाँ पे आर के बाद डी लिख दूं, ठीक है, है ना, लिख दूं, फिर मैंने टी के बाद आर लिख दिया, यहां पर ई आ गया, फिर टी के बाद आर लिख दिया और यहां पर एफ आ गया, है ना, वो भी लिखता हूं टी आर एफ और अब टी आर जी, इतना कर लिया, पूरा क्वेश्चन ही बन गया। जब मैंने ये देखा कि भाई क्वार्टी तो बन नहीं रहा था, तो मैंने डी को देखा और आगे जी बन रहा था, मेरी बन गया सवाल बस। T R W E Q, T R W E W, sorry W, इधर आ गया हमारे पास, ये डब्ल्यू लिखा है मैंने गलती से एन लग रहा है, ठीक है। अच्छा आर के जी के बाद क्या आएगा, डब्ल्यू। चलिए थर्ड ऑप्शन बन गया, सवाल खत्म हो गया। Good evening Akash, I hope सवाल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बहुत आसान सवाल है। अच्छा के आता है ग्यारह पर, ग्यारह में से एक गया, फिर एक गए, फिर एक गए, एक गए, सिर्फ जी लगाओ आंसर आ गया।
अच्छा उसके बाद सात पे, ये छः पर, ये पाँच पर, ये चार पर, ये तीन पर। आपके सामने पेपर है भाई दिल्ली पुलिस का, मुझे बोलने की जरूरत नहीं। यहाँ पे क्या आ गया? एक्स। कितने ऑप्शन है अभी ऐसे? एक ही ऑप्शन है, सवाल खत्म। अच्छा तीन ही तो थे। अब ये वाला सवाल मैं करवाऊंगा, ठीक है। चलो, नो पिन इज टिन, याद रखना पिन और टिन के बीच में ना कोई भी रिश्ता नहीं होगा। अब बड़े मेरे ध्यान से मेरी बात को सुनना, ये वाला ऑप्शन एक नेगेटिव है और ये वाला ऑप्शन क्या है, एक पॉजिटिव है। मैं इसको देखता ही नहीं फिलहाल, क्योंकि मुझे ऑप्शन तो पॉजिटिव में करने हैं। अब सम पिन्स आर वाइन्स लिखा हुआ है, तो मैं अगर क्या लिख सकता हूँ, सम विन्स आर पिन्स, केवल ये वाली बनेगी और कोई नहीं बनेगी। सवाल खत्म, ठीक है। क्या हुआ मनीत, गलत है कुछ? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल करवा रहा हूँ मैं वाला। सवाल को आराम से पढ़ेंगे, नॉर्थ देखे ईस्ट देखे मुझे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ममता, जो मर्जी देखो आकाश, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। Only two people sit right of you, You के राइट पे सिर्फ दो बंदे बैठेंगे, तो यू ये है। बस एक चीज ध्यान रखना कि जो भी बंदा यहां बैठा हुआ ना उसके लिए राइट ये वाला और उसका लेफ्ट ये वाला होगा। ये राइट है और ये वाला क्या है, उसका लेफ्ट है। तो यू के राइट पे कितने बंदे बैठे हैं मेरे भाई? दो बंदे बैठे हैं। Only two people sit to the right of U, only two people sit to the left of R, R के लेफ्ट पे केवल दो लोग बैठेंगे। Only two people sit between U and Q, U और क्यू के बीच में केवल दो बंदे ही बैठ सकते हैं। तो भैया क्यू केवल इधर ही आ सकता है और कहीं नहीं आ सकता, कोई दिक्कत नहीं किसी को भी। अच्छा, only two people sit between U and Q, only three people sit between R and V, R और वी के बीच में केवल तीन लोग बैठेंगे, तो वी केवल इधर ही बैठ सकता है। T is not the immediate neighbour of U, तो टी यहीं इधर आके बैठ गया। S sit to the right of U, S इधर आके बैठ गया, एक बंदा रह गया कौन? पी। सवाल खत्म। क्या लिखा है क्वेश्चन के अंदर? क्वेश्चन में लिखा हुआ है how many people sit between Q and V, Q और वी के बीच में कितने लोग बैठे हुए हैं? एक, दो, तीन, चार। सवाल खत्म। I hope समझ में आ गया होगा। <clears throat> अब ध्यान से देखेंगे सवाल। देखो भाई, अच्छा बहत्तर तो आठ को भाग कर देता है ना, पकड़ लो ऑप्शन ये वाला, चौवन डिवाइड बाय छः प्लस में बहत्तर डिवाइड बाय आठ माइनस में तीन बराबर के अंदर पंद्रह। चौवन को छः से भाग करो नौ, इसको भाग करो नौ और माइनस तीन करो, पहली बार में आंसर आ गया, खत्म क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है अगर तीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को शनिवार था तो तीस अप्रैल उन्नीस सौ उनासी को क्या होगा? अब बड़े ध्यान से देखना। अच्छा अप्रैल में कितने महीने होते हैं, वैसे पूछ रहा हूँ, कितने दिन होते हैं, सॉरी तीस होते हैं। तो एक मई को क्या तारीख पड़ेगी? आप कहोगे भैया संडे, ये पड़ेगी। अच्छा मुझे ये बताओ कि मई में कितने दिन होते हैं? इकतीस। तो अगर मैं आपसे कहूँ एक को, सात को, सॉरी आठ को, पंद्रह को और बाईस को और उनतीस को संडे होगा, तो तीस को क्या होगा? मंडे। इकतीस को क्या होगा? क्या होगा? ट्यूसडे। और एक
तीस को संडे,
तीस को संडे क्यों होगा मेरे भाई?
अट्ठाईस के बाद आते हैं।
शांत हो जाए, सब बुला देगा मेरे को। एक के बाद क्या आ गया? एक जून को क्या आ गया? ट्यूसडे। भुला दिया ना पूरा सवाल, नलायक। देखो इधर तीस अप्रैल है ना हमारे पास, उन्नीस सौ तिरासी है। अब मैं कुछ चेंज कर रहा हूँ, पहले मैं इसको अगस्त तक लेके आ रहा हूँ। तो मैंने क्या करा, एक मई को देखा क्या तारीख पड़ेगी, तो एक मई को पड़ रहा था संडे। अब आठ को पड़ेगा, फिर पंद्रह को पड़ेगा, फिर बाईस को पड़ेगा और फिर उनतीस को पड़ेगा। यानी तीस तारीख को क्या था? मंडे। इकतीस को क्या था? ट्यूसडे। यानी कि एक जून को क्या पड़ रहा था? वेडनेसडे पड़ रहा था। जून में कितने दिन होते हैं? तीस दिन होते हैं। एक को पड़ेगा, फिर आठ को, फिर पंद्रह को, फिर बाईस को और फिर उनतीस को। क्या पड़ेगा? वेडनेसडे। यानी तीस तारीख को क्या पड़ेगा? थर्सडे, है ना? तीस को थर्सडे पड़ेगा ना। यानी एक जुलाई को क्या पड़ेगा? क्या पड़ेगा? फ्राइडे पड़ेगा। अब अगेन वही चीज, उनतीस तक तो सेम हो जाएगा, दो दिन और बचेंगे, तीस और इकतीस का। अच्छा क्या हो जाएगा? एक अगस्त को क्या हो जाएगा? मंडे। एक अगस्त को क्या हो गया? मंडे हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आठ को मंडे होगा और फिर पंद्रह को मंडे होगा। पंद्रह से दो दिन पहले जाना है तो क्या था? शनिवार। यानी तेरह अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को क्या था? शनिवार ही था। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। मैं तुम्हें एक चीज बताऊंगा अभी आखिरी में जाकर ना, देखो क्वेश्चन मुझे कराना है उसको बताता हूँ, तुम बताऊंगा इसका शॉर्टकट तरीका क्या निकाला होगा, पेपर में आंसर कैसे आ रहे हैं। अच्छा 84 में क्या होगा? अगेन वही होगा, शनिवार ही होगा। क्या लीप ईयर है? लीप ईयर होता है, फरवरी बीत गया, मंडे हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा ये? मंडे, क्योंकि लीप ईयर पड़ गया। अच्छा अब 86 में क्या आएगा? 85 में क्या आएगा? ट्यूसडे। 86 में क्या आएगा?
एक ही दिन तो पड़ता है सर।
फरवरी बीत गया ना, फरवरी में दो दिन बीतते हैं। यहाँ पे क्या लिखा था मैंने? ट्यूसडे। 86 में क्या आएगा?
वेडनेसडे यार।
वेडनेसडे। 87 में क्या आएगा? थर्सडे। 88 में क्या आएगा? हाँ जी,
सैटरडे क्या है
फ्राइडे। दो दिन बढ़ेंगे ना, है ना, फ्राइडे।
ये आएगा ये
और 89 में क्या आएगा? शनिवार, और
सर एक दिन ज़्यादा आएगा।
नहीं थर्सडे
संडे आएगा।
संडे हो गया, खत्म क्वेश्चन। ठीक है जी, लीप ईयर में दो दिन आगे बढ़ाते हैं, नॉर्मल ईयर में एक दिन आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन,
सर शॉर्ट शॉर्ट
एक दो क्वेश्चन करूंगा फिर बताता हूँ ना, आ जाओ। अच्छा इधर देखो, हम्म, सबसे पहली चीज इसका आंसर क्या नहीं होगा ये देख लो। सेकंड और थर्ड तो इसके आंसर नहीं हो सकते, ठीक है। हम्म,
तो आंसर है यार।
फोर्थ आंसर है, डोंट वरी। जो ऑनलाइन पढ़ रहे पर यस वही लॉजिक क्या था, बहुत बढ़िया लॉजिक है, स्टार लगा रहा हूँ। अच्छा क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ज़बरदस्त लॉजिक है। तेरह इंटू एक का क्यूब, ठीक है, ये तेरह आ गया और जिसका क्यूब कर रहे हो वही नंबर ऐड कर दिया, कितना आ गया, फोर्टीन आ गया। अगेन फोर्टीन को मैंने मल्टीप्लाई करा, एक के साथ मल्टीप्लाई करा, ठीक है, और इसमें मैंने कितना ऐड कर दिया, दो का क्यूब ऐड कर दिया, कितना हो गया ये, थर्टीन इंटू वन प्लस वन का क्यूब ना,
थर्टीन
थर्टीन प्लस वन का क्यूब इज इक्वल्स टू फोर्टीन, और फोर्टीन को मल्टीप्लाई कर दिया वन के साथ, फोर्टीन आ गया।
नहीं नहीं
अब फोर्टीन के अंदर मैंने प्लस कर दिया दो का क्यूब, दैट इज आठ, आठ और चौदह कितने होते हैं, बाईस, तो इधर बाईस आ गया और बाईस को मल्टीप्लाई कर दिया किसके साथ, आठ के साथ। ताकड़ लॉजिक था ये वाला, आयो गुड यार, कीप इट अप। नेक्स्ट क्वेश्चन, पी था इधर, पी इधर था, फिर पी इधर आया, फिर पी इधर आया, अब पी इधर आया, अब पी किधर आएगा, इधर आएगा, जहाँ पे एलिवेशन लोकेशन पे आएगा पी, देखो कहाँ पर नहीं आ रहा, तो फिर आंसर भी फर्स्ट वाला ही होगा, टेंशन मत लो, यही आंसर है। चलो देखिए, ऊपर थे, फिर ये नीचे आए, फिर ये ऊपर, फिर इधर, फिर बीच में, ठीक है। अब ये लास्ट में आएंगे, सारे लास्ट में ही हैं। अब चेक करते हैं हम लोग ट्रायंगल की पोजीशन क्या हो रही है। बेसिकली जब जब ट्रायंगल हमारा बीच में आया है, जैसे ट्रायंगल यहाँ पे ऊपर था, सेकंड पे पोजीशन पे था, अच्छा जैसे ये स्टार्टिंग पर आ गया, फिर ये फर्स्ट नंबर पर आ गया, फिर ये फर्स्ट नंबर पर आ गया, फिर ये सेकंड पे आ गया और ये फिर सेकंड पर आ गया। अब ये फर्स्ट नंबर पर आएगा ट्रायंगल, ये वाला ऑप्शन कट गया और ये वाला ऑप्शन भी कट गया। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? जब भी ट्रायंगल नीचे आ रहा है या बीच में आ रहा था, वो सेकंड पोजीशन के ऊपर ही आ रहा है। अब सिर्फ हमें गोलू चेक करना है कि गोलू की पोजीशन क्या है।
गोलू आएगा लास्ट में।
ठीक है, गोलू लास्ट में आएगा, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल दोनों बार सेम होंगे।
दो दो सेम।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आसान क्वेश्चन होगा। Seven people are sitting in a straight row, okay, only two people sit left of C. C के सी को यहाँ बैठाओ, इसके लेफ्ट पे केवल दो लोग बैठेंगे। Only two people sit between A and B, A और बी के बीच में केवल दो लोग बैठेंगे। अब इसको नहीं बैठा सकते हैं। B is to the left of A, B is to the left of A, B is to the left of A, is an immediate neighbour of A.
to the right, okay ठीक है। अगर मैं ए को यहाँ बैठा दूँ और बी को यहाँ बैठा दूँ तो दो बंदे बैठ गए और बी इसके लेफ्ट पे चला गया, बैठ गया। E is an immediate neighbour of A, तो ई यहाँ बैठ गया राइट में इसके। Only one person sit between right of D, right of D, right के डी में केवल कितने बंदे बैठे हैं, केवल एक बंदा बैठा हुआ है। F is not the immediate neighbour of B, तो एफ यहाँ के बैठ गया, कौन सा बंदा रह गया, जी। सवाल खत्म। Who is how many people sit between E and B, E और बी के बीच में कितने लोग बैठे हुए हैं, तीन। समझ गए सवाल कैसे करना था, समझ गए? ये पेपर में बहुत आएंगे, मैं फिर बता रहा हूँ, सीजीएल में भी आएंगे, दबा के प्रैक्टिस कर लो इनकी, बहुत काम की चीज़ें हैं। आओ जाओ, क्योंकि स्टेनो के पहले ख़त्म करना है अपने को। ये सत्रह, ये तेरह, ये ग्यारह और ये आठ, ये सोलह, ये बारह और ये दस और ये सात, ये छब्बीस और ये बीस और ये उन्नीस और ये सत्रह, ये तेईस, ये उन्नीस, ये सत्रह और ये चौदह। तो अगर मैं यहाँ पे देखना स्टार्ट करूँ तो इसमें चार माइनस हुए हैं, यहाँ चार माइनस हुए हैं, यहाँ चार माइनस हुए हैं, लेकिन यहाँ कितने माइनस हो गए, छब्बीस। सवाल खत्म हो गया, खत्म क्वेश्चन। चलिए, क्या कॉमन है पहले उसको हटा दीजिए आप, हटा दीजिए। यहाँ पर एल आता है कितने पर, बारह पर, जी आता है सात पर, टी आता है ट्वेंटी पर, एन आता है चौदह पर, आर आता है अठारह पर। लाजमी सी बात है तीन आखिरी में आएगा, ये दो ऑप्शन पहले कट गए, ये बात तो कंफर्म है ना। और स्टार्टिंग किससे करनी है अपने को, दो से, सॉरी, खत्म सवाल। चलिए आराम से पढ़ते हैं सवाल को। ये मैंने लिखा नॉर्थ, ये लिखा मैंने ईस्ट, ये लिखा वेस्ट और ये लिख दिया अपने ने साउथ, ये पॉइंट दे दिया। Rajeev drive four kilometre towards west, वो वेस्ट की तरफ गया चार kilometre, and takes right turn and walks eight kilometre, वहाँ पे एट किलोमीटर गया। ही again take right turn and drives eight kilometre, ये चार यहाँ तक और ये चार और आगे चला गया, तो चार और चार कितने हो गए, आठ हो गए। ही again takes one more right turn and drives four kilometre, यहाँ पर आ गया चार किलोमीटर, नीचे भी चार रहता है क्योंकि ये आठ था ये। अच्छा, to reach a point B, how far and towards which direction he should drive in other to reach point A. अब ये पॉइंट ए था इसका, अब कहते हैं उसको किस पोजीशन में जाना चाहिए, सारा कुछ ले लिया, चेक कर लीजिए आप, आप चेक कर लो एक बारी, हाँ देख लो आराम से देखो।
एक कम लिया।
राजेश जा रहा है four kilometre towards west, he takes right turn and walks eight kilometres, he again takes right turn and walks eight kilometres, ठीक है, he again one more right turn four kilometres, again he turns and right four kilometre reach a point B. अच्छा यहाँ से भी राइट टर्न लेगा, ठीक है, ये राइट टर्न ले लिया इसने, चार ले लिया, ठीक है। अब ये कितना डिस्टेंस रहेगा अपने पास, चार kilometre, in the which direction, in south, चार किलोमीटर इन साउथ जाना उसको। चलो देखेंगे भाई ध्यान से, आसान क्वेश्चन ही, आ जाओ। W hash Q, W is the father of Q. याद रखना ए से बी का रिश्ता है तभी डब्ल्यू से क्यू हुआ है। Q at T, Q is the son of T, तो क्यू जो है वो सन है किसका, टी का, तो टी इसकी मम्मी लगी और इसकी क्या लगी, वाइफ लगी, ठीक है। T and W, T and Y sorry, तो T is the sister of B, T is the sister of B, Y Y Y. अब ये मामा या मासी लगेगी क्यू की। Y at M, Y is the son of M, मामा लग गया उसका। अच्छा, M percentage K, M is the wife of K. अब देखिए क्या रिश्तेदारी बनी है, के और एम की एक बेटी और बेटा है टी एंड वाई। टी की शादी हुई है डब्ल्यू के साथ जिसका बेटा हुआ क्यू, वाई उसका मामा लगता है। अब पूछ रहे हैं how K related to W, K का रिश्ता क्या है डब्ल्यू के साथ, तो उसका क्या लगा, फादर इन लॉ, ससुर, वाइफ की साइड से। नेक्स्ट क्वेश्चन 23, सी के लिए माइनस, डी के लिए डिवाइड्स, बी के लिए मल्टीप्लाई, 3, ए के लिए पैंसठ। इसको 2 से भाग करो तो 6 आ गया, गलत तो नहीं कह रहा हूँ, माइनस का 6 था और प्लस का 65 था, 23 में से 6 गए 17, 17 और 65, आखिरी में क्या आना चाहिए 2, 82, सवाल खत्म। आई होप समझ में आ गया होगा, आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान है। आ जाओ, तैयारी जीत की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, ध्यान से देखेंगे।
सेकंड और थर्ड का
सबसे पहले तो भाई इसको काटिए, ये नहीं हो सकता एच, और ये वाला एच भी नहीं हो सकता, इसको काटिए और इसको भी काटिए, पहला ही आंसर होगा, क्वेश्चन खत्म। मॉन्यूमेंट्स ताजमहल और व्हाइट हाउस, अब ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक सवाल है, ठीक है। अब व्हाइट हाउस को मॉन्यूमेंट लेंगे कि नहीं लेंगे, अब ये सारी प्रॉब्लम है ना कि व्हाइट हाउस को मॉन्यूमेंट लेंगे कि नहीं लेंगे। देखना मॉन्यूमेंट की डेफिनेशन होती है क्या,
व्हाइट हाउस
नहीं लेंगे ना?
व्हाइट हाउस
नहीं मैं तो पूछ, मैं तो सवाल देख ही नहीं रहा हूँ, मैं तो वैसे देखना एक बार चेक करना मॉन्यूमेंट की डेफिनेशन क्या होती है, डेफिनेशन ऑफ मॉन्यूमेंट्स।
मोन्यूमेंट नहीं है ये। मॉन्यूमेंट ही होगा आर्किटेक्ट।
तो व्हाइट हाउस को भी आर्किटेक्ट ने बनाया,
पुरानी चीज़ है।
तो व्हाइट हाउस अब थोड़ा बना है
आपको कोई जाता नहीं है।
अरे मतलब उसको टिकट लेके देखने जाते ना।
नहीं, टिकट लगती है व्हाइट हाउस जाने की, मैं गया नहीं हूँ लेकिन मुझे पता है
फेमस में कोई रहता नहीं है। लाल किले में कोई नहीं रहता।
मतलब कोई फेमस पर्सन के लिए और
हिस्टोरिकली इम्पोर्टेंस, फिर तो व्हाइट हाउस भी आएगा, व्हाइट हाउस हिस्टोरिकली
नहीं मैं ऊपर वाला पढ़ना building statue that and built to be remarkable of famous person और इवेंट्स आएगा।
white house के प्रेसिडेंट या उसके लिए है ना ये व्हाइट हाउस।
आएगा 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 पक्का।
सर दूसरी डेफिनेशन पढ़ाओ इसको एक बार। मैं दूसरी डेफिनेशन
भाई मेरे को जहाँ तक पता है कि आना चाहिए।
सर को पता।
क्या वहाँ पर प्रेसिडेंट वो रह रहे हैं मोन्यूमेंट प्रेसिडेंट रहता है।
नहीं है भाई मॉन्यूमेंट, आगे से ध्यान रखना, मॉन्यूमेंट नहीं है।
ऑप्शन में नहीं है सर वैसे भी कोई।
Is the White House a landmark?
अरे पता होना चाहिए यार, पता होना चाहिए, कल को सवाल आ जाए मॉन्यूमेंट ही क्या होता है, फिर कैसे करेगा? फिर
स्कैम हो गया।
सीखना नहीं है कुछ भी। नंबर 33 आ जाओ, इसका आंसर फोर्थ।
सर लास्ट की बात तो बता दो, मैं लिखते हो अभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, देखो भाई, सबसे पहले अब मुझे क्या करना है, आदित्य पढ़ा लूँ आपको भी वर्दी लेनी शायद गलती से।
इतना टाइम लिखते कि एडिटिंग
अरे सर।
आर का मतलब क्या हो गया, प्लस, बातें करने से तो नहीं मिलेगी ना वर्दी, पढ़ने से मिलेगी। 6, अच्छा अब पी के लिए क्या आएगा, मल्टीप्लाई 3, एस के लिए क्या है माइनस छब्बीस। एक बार चेक करना सही लिखा है सब कुछ, आर डिनोट्स प्लस चौंसठ, एक बार चेक करो। मैं कहीं डिवाइड वाला मिस तो नहीं कर गया, क्यू के लिए डिवाइड था, क्यू कहीं लिखा ही नहीं हुआ। चलो आओ जाओ, ये कितना हो गया सर जी, ये कितना हो गया 18 माइनस का 26 प्लस का 64, ये 21, 59 इज द आंसर। सवाल खत्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोबारा से सवाल आ गया वही वाला। Fresh is food, die in P Q, bring fresh fruit. अच्छा अब मुझे बताओ फ्रेश के लिए क्या कोड, अच्छा फ्रेश का ही पूछा है भाई <laughs> फ्रेश के लिए पूछा हुआ, दोनों में क्या कॉमन है, पी क्यू पी क्यू डाई भी है, कोई बात नहीं, तो इधर फूड आ गया, अब डी वाई डी वाई कट गया फूड के लिए। आ जाओ भाई, ध्यान से देखेंगे सवाल को, आराम से पढ़ो। P percentage Q, P is the brother of Q, Q and dollar S, Q dollar S, Q is the son of D S, तो इन दोनों का बेटा एस हो गया, एस के दो बेटे हो गए। S hash R, S is the sister of R. चलिए, एक लड़की जिसके दो लड़के हैं, आर इसकी बहन या भाई होगा, R percentage R is the brother of U, मामा लगा इनका आर पी और क्या होगा, ठीक है, सही है ना। चलिए आप बताइए, U into T, U is the husband of T, T इसकी बीवी होगी। अब बड़े ध्यान से देखो, एस नाम की लड़की है जिसके दो भाई हैं, एक है आर और यू, यू की शादी हो चुकी है जिसकी बीवी कौन है, टी, पी और क्यू उसके बच्चे हैं, तो टी उनकी क्या लगी, मामी लगी, कोई दिक्कत तो नहीं है। P is the daughter of T, बिल्कुल ही गलत हो गया, P is the daughter of नहीं, पी इज द सन, तो ये गलत है। You is the mother's brother of P, you is the mother's brother of P, बिल्कुल ये तो सही है।
यू जो है वो उसकी मम्मी का भाई तो लगा, पी की मम्मी का भाई तो लगा, आंसर आ गया, आंसर आ गया। S is the brother in law of T, नहीं S is the brother in law of T कहाँ से आ जाएगा, P is the son of T, मतलब ही नहीं बनता। ठीक है, आसान सवाल था। चलिए अब बड़े ध्यान से देखना, इधर देखो ये 11 का क्यूब कितना होता है, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही बात है, ये आसान तरीका है। 11 का पिछला नंबर 10 का क्यूब, 3 का पिछला नंबर 2 का क्यूब, 5 का क्यूब कितना होता है आजकल 125। सवाल खत्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, 112, 101, 91, गैप चेक कर लो यार।
दस।
11, 10, 9, 82, 8, 7, 6, 5, 3, 4, 2, 1। चलो 25 और चलो गैप चेक करो, 5, फिर 5, फिर 3, फिर 3, फिर 5, फिर 5, सवाल खत्म। सोचो मत, यही आंसर है, सोचने का टाइम नहीं है। छुट्टियों में सोना गर्मी की। आज पंद्रह और 8 कितने होते हैं, 64 का आधा 32, 39 और 123 कितने होते हैं, 39 और 123 कितने हो गए, 162 का आधा। हाँ, आ गया आंसर यार। <laughs> अबे यार चलो देखो इधर आ गया आंसर। 39 और 123, 162 उसको डिवाइड बाय 2 कर दिया, 81 आ गया। 56 और 8 32 डिवाइड बाय 2 कर दिया, 32 आ गया। हैं, दोनों को ऐड करो, 61 और 53 को, 114 डिवाइड बाय 2 57 आ गया। क्या तो रहा हूँ, लेवल को नीचे लेके चलोगे जल्दी आंसर आएंगे। चलो ये देखो भाई,
लास्ट ऑप्शन
सबसे पहले मेरे को लगता है ये वाला कट जाएगा, ये ऑप्शन कट जाएगा, और ये भी सेकंड भी काटेंगे ऑप्शन, और थर्ड भी काट दीजिए।
सेकंड भी
आंसर हो गया फोर्थ वन। हैप्पी लिखा हुआ है लाइक दिस, हैप्पी लिख लेते हैं पहले, 8 1 16 16 और ये 25। जे आया 10 पे, सी आया 3 पर, आर आया 18 पर, आर आया 18 पर, 1 पर। बताने की जरूरत ही नहीं है, क्या लॉजिक है, दो दो ऐड हो रहे हैं ना। अच्छा एल में 2 जोड़ो, खत्म क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब बताओ इसमें से क्या लॉजिक है।
मैंने थर्ड ऑप्शन
देखो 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 देखो, ये पहले इसको काटो,
सेकंड में
ये भी कट गया इधर से, एम वाला आ रहा ना, ये भी काटो, ये भी कट गया इधर से,
स्टार्टिंग में
क्यूट। ये देखो भाई, आंखें से करना, ठीक है, अपनी दिमाग से नहीं आंखों से करना है। यहाँ से ये ये इधर
थोड़ा नहीं नहीं थोड़ा उधर। और उधर।
ये
हाँ सही
नहीं नहीं थोड़े नीचे से।
मैं सही बना रहा था ना राखी
नहीं वही था।
सब फोर्थ है।
भाई, मैं बिल्कुल सही बना रहा था।
यही है।
नहीं यही वाला है।
ये भाई साहब।
हाँ ये ये वाले।
हाँ भाई थोड़ा।
ये बन गया, ये
हाँ ये।
फोर्थ भी तो वैसे ही बन रहा है लेकिन थोड़ा सा नीचे से।
थोड़ा सा नीचे जाएगा बस वो।
और वो नीचे लाइन कट रही है वो थोड़ी सी ना।
यार इनको पता चल गया रहने दो।
फोर्थ में
फोर्थ बनेगा सर फोर्थ बना।
ये वाला
हाँ। नहीं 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 ज़्यादा ऊपर चले
नहीं वो भी
नहीं वो भी क्या
गया।
नीचे थोड़ा नीचे।
आ गए
अब और ऊपर से
कर
ऊपर ना लेके जाऊं,
इनको मिल गया भैया, आप रहने दो।
हाँ ये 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 यस
ये बन रहा है भाई, फोर्थ है, फोर्थ आंसर है। कितने आया सेकंड?
आप जीत गए।
चलो आओ 45 नंबर क्वेश्चन, आंखों वाले अंधे। आओ भाई, आर के बाद डबल ए आ रहा है।
पहले
हम्म, देखो भाई, सबसे पहले डबल ए आया यहाँ पर, double A D, double A D, double V K, double A D, double V K, फिर आर आ गया, फिर डी डबल वी के आर। क्या पूछ रहा है लॉजिक, तो बहुत आसान चीज़ें पूछ रहा है। A V R A K D और ये, और गलती सारे आंसर सही भी आ रहे हैं। कौन सा आंसर आएगा जी? A V R A K D V. चलो जो दे रखा है वही लिख दो। अबे क्या दे रहा है यार, ये बच्चों वाले सवाल है यार, एम टी एस में ना पूछे कोई बंदा। आ जाओ भाई, वी कितने पर आता है? 22 पर, आई 9 पर, आर 2 पर, फिर ये 18 पर, फिर ये 1 पर, एन 14 पर, यू 21 पर। सवाल खत्म। कहाँ पर? पहले 9 फिर 21, ठीक है। बताओ यार क्या सवाल आ रहे हैं पेपर में, तुम्हारे सामने पेपर है। 11 का स्क्वायर माइनस दस, सॉरी 11 का स्क्वायर माइनस 10 का स्क्वायर, 14 का स्क्वायर माइनस 6 का स्क्वायर, ये पूछ रहा है पेपर। और अगर अभी भी पेपर ना निकले ना तो मेरी चाय की 2 बूंदें पड़ी हुई हैं, इसमें डुबकी लगा के मर जाना। अगर इतना पेपर भी ना कर पाओ तो फिर तो तुम्हारे पढ़ने पे भी लख लाना था। मैं आपको इसकी मैथ्स भी करा दूंगा, मैं आपको इसकी इंग्लिश भी करवा दूंगा, मैं आपको इसकी gk भी करवाऊंगा, 200 क्वेश्चन आपके समक्ष रख दूंगा, 140 से 150 तक की रेंज दिखा दूंगा कि हमारी क्लास में बन रही थी, और मैं कटा दिखा दूंगा 120 से 130 भी नहीं जाएगी आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। ये मेरा एक्सपीरियंस है, दिखा दूंगा, ठीक है, देख लेना।
आप जितना मर्जी बना लो पेपर को हवा, आप जितना मर्जी बना लो, मैं तो दूंगा पेपर, टेंशन मत लो यार, मुझे मालूम है ना क्या पूछ रहा आज के टाइम पे। वो कितना आ गया, 21। ये मुश्किल है उज्जवल, तू बता दे यार। आपने पहले तो पेपर करे, राखी ने करे सीपीओ के पेपर, बाकी इनमें से किसी ने सीपीओ के पेपर करे नहीं पहले वाले, आपने और राखी नहीं करे दोनों ने। हाँ बंदे पेपर देने जाते ना डर के मारे वाला, पेपर देने जाते थे वाला, ऐसा पेपर बनाते थे लोग, ऐसा पेपर 200 में से 96 नंबर कट ऑफ जा रही है जनरल की। सोचो पिछले से पिछले साल की बात है, 200 में से 96 नंबर क्या होते हैं, ऐसा पेपर आता था, धुएं निकल जाते थे बंदों के, क्वेश्चन ही नहीं निकलते थे। और आज क्या लॉजिक बना दिया, 160, 16 का स्क्वायर 256, 9 का स्क्वायर 81 नहीं बनेगा, 19 का स्क्वायर 361। अभी किसी को स्क्वायर ही याद ना हो तो फिर इसमें बंदा क्या कर सकता है। 217। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 64 8, divide means minus means minus means into है, इंटू 5 प्लस मीन्स माइनस 3, 8 32, सॉरी 8 प्लस 120 माइनस में 3, 125, सवाल खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, शील्ड का गार्ड होता है, दोनों सिनोनिम्स है एक दूसरे के, तो स्पैनर का क्या होगा, ग्रिप, शॉट, एम्पलीफायर, ग्राइंड। देखिए स्पैनर क्या होता है, देखो शील्ड और गार्ड तो दोनों के दोनों सेम हो गए हैं। शॉट मारना होता है, एम्पलीफायर बढ़ाना होता है, ग्राइंड चॉप करना होता है, और ग्रिप पकड़ होती है, ग्रिप, ठीक है, ग्रिप। चलो ये बताओ भाई देख के आराम से, रोटेशन इज नॉट अलाउड। अच्छा ठीक है, ये रहा ना, ये देखो एक बार 50 लिख देना जो ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, 50 क्वेश्चन खत्म।